Tarek Fatah जी को अब बच्चा बच्चा हिंदुस्तान में जानता है और उनकी आवाज़ कनाडा से इंडिया तक पहुंची। उनकी आवाज़ कनाडा से इंडिया तक पहुंचाने का जरिया बने ताहिर गोरा जी। मैं हूं Somya Mishra और आज मैं आपको तारिक फतेह साहब के उस सफ़र की कहानी सुनाऊंगी जो उनका कनाडा से इंडिया तक का रहा है। ताहिर गोरा जी ने उनका पहला इंटरव्यू 2011 में अपने टॉक शो बिला तकल्लुफ में किया, जिससे तारिक फतेह जी की आवाज़ न सिर्फ हिंदुस्तान पहुंची बल्कि पाकिस्तानियों को भी पता चला कि उनके अंदर एक ऐसा प्रवक्ता है जो सर उठा के बात करना जानता है। रोशन पाकिस्तानियों ने खुलकर बात करने वाले तारिक जी को सराहा। टिपिकल पाकिस्तानी माइंडसेट रखने वाले पाकिस्तानियों ने उनको गद्दार कहा और उनके बारे में अपमानजनक बातें लिखकर सोशल मीडिया को भर दिया। आइए तारिक फतेह जी के ताहिर गोरा जी के साथ हुए पहले इंटरव्यू की कुछ झलकियां देखते हैं।
आप तारिक फ़तेह की खुली खुली बातें सुन रहे हैं और तारिक फ़तेह को जो जानते हैं, और मैं ये कहूँगा कि बहुत कम है जो नहीं जानते, वो इसी तरह की खुली खुली बातें करते हैं, कोई डरने वरने वाले आदमी नहीं। एक तासर ये है कि पाकिस्तान फ़ौज के जो जर्नैल हैं बड़े लिबरल हैं, सेकुलर हैं, विस्की भी पीते हैं।
झूठ। वो विस्की पीते हैं, उसके बावजूद वो अपने आप को मोहम्मद बिन कासिम और महमूद गजनवी समझते हैं।
अच्छा,
वो चोरी करने के बाद भी कहते हैं कि मैं हम पाक हैं और ये सिविलियन नापाक।
शायद वो एक गिल्ट है।
नहीं नहीं, कोई गिल्ट नहीं है। चोर बाजारी में फौज को गिल्ट नहीं है।
अच्छा,
इन्होंने 1958 से इस मुल्क को लूटा है, अयूब खान से लेके आज तक।
लूट, ठीक।
इनमें कोई शरीफ पैदा भी होता है जनरल आजम खान टाइप का, तो उसे फौज खुद मरवा देती है।
मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं ताहिर गोरा साहब। ताहिर जी, बहुत बहुत welcome, नमस्कार, सलाम, आदाब।
नमस्कार, बहुत शुक्रिया।
आपके तारिक फतेह साहब आजकल इंडिया की आंखों के तारे बने हुए हैं और उनको इंडिया तक पहुंचाने का जो सफ़र था वो आपने उनके लिए तय किया, कैसा लग रहा है आपको?
देखिए, वो बस इत्तेफाक की बात है कि मैंने आज से पाँच साल पहले तारिक जी का एक इंटरव्यू किया, वो वायरल हो गया और मेरा ख्याल है कि उस तरह की बातें जिस तरह की तारिक जी ने इंटरव्यू में की, वो शायद व्यूअर्स के लिए, चाहे वो पाकिस्तान के हों चाहे वो इंडिया के हों, जो हिंदी उर्दू जानते हैं उनके लिए इस तरह की बातें एक बिल्कुल अनोखी बातें थी।
जी। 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 जी।
तो यही मेरा ख्याल है कारण बना।
तो मतलब खुल के बातें करते हैं वो।
बहुत खुल के बातें करते हैं और अब तो उनकी खुल के बातें करने की जो पोजीशन है वो कोई सीक्रेट नहीं रही, पूरी दुनिया जानती है कि वो खुल के करते हैं।
जी।
वैसे मैं बताऊं, तारिक जी जो हैं अंग्रेज़ी दुनिया में, वेस्टर्न वर्ल्ड में अपने अंग्रेज़ी कॉलमों की वजह से, अपने अंग्रेज़ी टॉक शोज़ की वजह से बहुत अरसे से जाने जाते हैं।
जी। जी। ओह।
मगर इंडिया में भी वो जाने जाते थे बहुत से, लेकिन वो चूँकि पाकिस्तानी शोज़ या इंडियन शोज़ में हिंदी और उर्दू में मेरे से पहले वो बहुत कम उन्हें बातें करने का मौका मिला था, तो मेरे शो में मैंने उनको दिल की बातें करने का पूरा मौका दिया और वो पूरी दुनिया में पहुंच गए।
जी। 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 तो जो वो खुल के बातें करते हैं, आपको कई बार ऐसा नहीं लगता कि कुछ ज़्यादा ही खुल के बातें करते हैं वो?
कभी कभी लगता है मुझे भी कि वो कुछ ज़्यादा ही खुल के बातें करते हैं, मगर हमें खुल के बातें करनी भी चाहिए, इसलिए कि हमारे अंदर इतनी घुटन है कि हमें एक दफ़ा खुल के बात आपस में कर लेनी चाहिए।
जी। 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 जी।
ये जो इश्यूज़ हैं ना आज की कॉम्प्लेक्स दुनिया में, और स्पेशली वो इश्यूज़ जिनको तारिक जी डिस्कस करते हैं, उन इश्यूज़ पर खुल के बातें होती नहीं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो वो बहरहाल करते हैं और मैं इंटरव्यू उनका लेता हूँ, मैं उनको मौका देता हूँ, इसलिए कि मैं ये समझता हूँ कि एज एन इंटरव्यूअर मुझे अपने गेस्ट को मौका देना चाहिए और वो करते हैं बातें।
जी। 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 बिल्कुल। क्या बात है, हमने उनके पॉपुलर क्लिप्स की वीडियोस की बात की है, तो क्यों ना हम उनके TAG TV के एक उस शो की क्लिप देखें जो फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पे 100 मिलियन से ज़्यादा बार देखा गया।
आप ठीक कह रही हैं और ये शो व्हाट्सएप पे भी वायरल हुआ, मगर मेरी आपसे एक फरमाइश है कि इसको दिखाने से पहले ये वो शो है जो उन्होंने हिंदुस्तान के पहले विज़िट से आने के बाद मुझे दिया, मगर इससे पहले जब वो गए थे हिंदुस्तान, उससे कुछ अरसा पहले मुझे वो एक इंटरव्यू देकर गए थे, उसकी भी एक झलक देखिए पहले।
जी। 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 बिल्कुल, तो आइए उसी की झलक देखते हैं।
हिंदुस्तान जा रहे हैं तो आपके दौरे का मकसद सिर्फ विजिट करना?
मैं अपनी किताब को रिसर्च कर रहा हूँ जो जिनाज ऑर्फन्स, जो मैं किताब लिख रहा हूँ बेस्ड अराउंड वो जो ढाका के अंदर कोई दस लाख स्टेटलेस लोग बैठे हैं, जो 1947 में बिहार से चले गए थे ईस्ट पाकिस्तान।
ठीक है, अच्छा,
अब उनको ना इंडिया एक्सेप्ट करता है, ना बांग्लादेश, ना पाकिस्तान। और मेरे बुक का, किताब का जो है कि ये तमाम tragedies from Khalistan to Bangladesh to Kashmir to Balochistan to the Air India bombing to वो गंगा की हाईजैकिंग, इंदिरा गांधी का असैसिनेशन, लियाकत अली खान का असैसिनेशन, भुट्टो, ये तमाम इनकी जड़ है मोहम्मद अली जिन्ना, उसकी टू नेशन थ्योरी और ब्रिटेन का इंसिस्टेंस कि पाकिस्तान बनाया जाए ताकि अमेरिका और यूनाइटेड स्टेट्स के, ब्रिटेन के आर्म्ड बेसिस हों नॉर्थ वेस्ट इंडिया में to stop the Red Army advancing towards the Indian Ocean. ये मैंने रिसर्च की है और most Pakistanis Indians are not aware of this, लेकिन Pakistan was a creation of the Anglo American enterprise. काफ़ी पैसा उस पर खर्च किया थ्रू नवाब ऑफ हैदराबाद दक्कन के नवाब और दूसरे uh, उनकी तरफ से ब्रिटेन का पैसा आता था मुस्लिम लीग को।
ठीक।
एंड uh, उस पर लिखेंगे तो थोड़ी रिसर्च करनी है उन लोगों से जो पाकिस्तान छोड़ के दिल्ली में बैठे, उनसे मिलूंगा मैं।
ठीक है।
Welcome back viewers. आपने तारिक जी का वो क्लिप देखा जो उनके इंडिया जाने के पहले का था। अब आइए एक और पॉपुलर क्लिप देखते हैं जिसको इंडिया और पाकिस्तान में करोड़ों लोगों ने देखा।
When countries are only looking at profit, then gunda countries like Pakistan will kick their backside.
आपने यहाँ पे बड़ा मुतनाज़ा बात की जो ज़ाहिर है पाकिस्तानी ऑडियंस को शायद बहुत पसंद है। आपने कहा गुंडा स्टेट पाकिस्तान, तो कैसे आप समझते हैं?
बिल्कुल, it's a terrorist state. ये तो दाऊद इब्राहिम की एपिटमी है। इस मुल्क का काम ही ये है कि ये दुनिया भर में शरपसंदी फैलाए और उसकी ब्लैकमेल में इसके जो जनरल्स हैं वो hundreds of millions of dollars कमा के फिर जाली पासपोर्ट, जाली नाम लेके कनाडा में आके सेटल डाउन हो जाए।
आप समझते हैं इसमें मुल्क का कसूर है या उस एस्टेब्लिशमेंट का?
मुल्क का कसूर है, इस आइडिया का कसूर है। जब तक पाकिस्तानी टू नेशन थ्योरी में बिलीव करते हैं और ख़ुद कनाडा में बैठते हैं, चीन ने भी दाम लगा दिया तो आप उसके यहाँ बिक गए। वहाँ तो मौलवियों को नचाया जाता है, रोज़ रमज़ान पे पाबंदी है। आप कुछ से आप कहते हैं पैसे हमें दे दो, जो करना हमारे साथ करो। आपको हिंदू से नफरत है और यहूदी से नफरत है। बांग्लादेश के अगेंस्ट नफरत बड़ी पाई जाती है।
क्यों?
और मेरा ख्याल है क्योंकि कद छोटा है, रंग काला है, बंगाली हैं, तो इंडिया भी आप बिल्कुल देखें, इंडिया भी आखिर वही पंजाब और यूपी सीपी के नॉर्दर्न इंडिया जहाँ के हमारे रूलर्स हैं वहीं के उनके रूलर आते हैं।
अच्छा, कुछ ऐसा है तासर,
एक यूपी से आधी असेंबली इलेक्ट हो जाती है लोकसभा की। उसी माइंडसेट में मैंने नहीं देखा किसी को एंटी पाकिस्तान इतना जितना एंटी बांग्लादेश है। उसकी वजह क्या है? हमारा थोड़ा सा रंग गोरा होता है, हमारी उर्दू ठीक है, हमारे कद ज़रा से ठीक हैं, तो हम तो सिविलाइज्ड हो गए ना। और फिर फिर वहाँ जो हिंदू पंजाबी सेटल हैं उनको प्यार है लाहौर से, वो तो दुख से देखते हैं ना। सिख और जो हिंदू पंजाबी हैं, दर्द है उनको पाकिस्तान का, तो एक पॉजिटिव फीलिंग है,
नॉस्टैल्जिया है।
नॉस्टैल्जिया। पाकिस्तानी जो आया है दिल्ली से पाकिस्तान, उसे हेट्रेड है। These things Indians don't understand कि पार्टीशन जब इंडिया में उसका शोक मनाया जाता है तो पाकिस्तान में पार्टीशन सेलिब्रेट की जाती है।
उर्दू की आपने बात की, हिंदुस्तान में हमें जो तासर मिलता है उर्दू और उर्दू शायरी को जैसे पूजा जाता है।
इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है हिंदुस्तानियों को उर्दू का।
उनकी ज़बान थी वो रखते, हमारे पता नहीं पाकिस्तान क्यों भेज दिया। It was Pakistan के लिए it was instrument of colonial oppression. लेकिन एक सड़क पे आदमी सो रहा है और उस पर सलमान खान गाड़ी चला के मार के चला जाए और फिर लोग सड़क पे आ जाएं सलमान खान की तारीफ करने, तो that means something rotten about India. और गरीब लोग आ रहे हैं, कहता वो तो मर गया, आप उसको मरने दे, फुटपाथ पे सो क्यों रहा था? ये भी लोगों ने कहा। लोगों ने ये तक कहा कि they are dogs, they deserve to die. आपने सुना होगा। India is poised to become the world's greatest country. मैं इसलिए नहीं कि मैं वहाँ रह के आ रहा हूँ, मुझे ये पता है कि there is every ingredient. वो और बात है कि पढ़े लिखे इंटेलिजेंशिया इंडिया का बड़ा नाअहल है, वो गरूर में रहता है हर वक्त, उसे गुस्सा ही आया रहता है गरीबों पे। जिस दिन उनको समझ में आया कि गांधी कौन है, विवेकानंदा कौन है, उनके कौटिल्या कौन है, कौन उनके ग्रेट राइटर्स हैं, वो ठंडे हो जाएंगे।
Welcome back viewers. Tahir ji, इतने शानदार इंटरव्यू के लिए आपको बहुत बहुत बधाइयाँ।
बहुत शुक्रिया।
जो बातें तारिक जी ने आपसे कही वो बातें अब पूरे इंडियन मीडिया में पॉपुलर हैं, आपको कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है। उसकी वजह यह है कि तारिक जी अपने आइडियाज़ में, अपने विचारों में बड़े कंसिस्टेंट हैं और वो अपनी पोजीशन बदलते नहीं अनटिल अनलेस कोई बहुत ही चेंज ना दुनिया में आ जाए।
जी। जी। जी।
तो जो बातें उन्होंने मेरे साथ इंटरव्यूज़ किए, कोई मैं कहूँगा कोई almost over a dozen interviews हैं मेरे साथ उनके, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं और वही बातें वो इंडिया के मीडिया पे भी कह रहे हैं।
जी। जी।
फ़र्क एक ये है कि मेरे साथ जो उनका डिस्कोर्स हुआ वो ज़्यादा इंटेलेक्चुअल रहा।
हम्म। जी।
अब इंडिया के न्यूज़ चैनल्स पे जो वो बातें कर रहे हैं वो ज़रा सेंसेशनल न्यूज़ पे डिपेंड कर रही हैं, तो इसलिए वो इतनी बारीकी में तो नहीं जा रहे, क्योंकि वो समझते हैं, वो बहुत सीजन जर्नलिस्ट हैं तारिक फ़तेह जी, वो ये समझते हैं कि किस जगह पे क्या बात करनी है, वो उस तरह करते हैं बात।
जी। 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 बिल्कुल। जी। तो आप उनकी हर बात से अग्री करते हैं, जितनी बातें वो कहते हैं?
एग्री तो मैं, मेरा ख्याल है आ, किसी की बात से पूरा नहीं करता, कोई भी मेरी बात से एग्री नहीं करता, तो तारिक जी की हर बात से भी मैं पूरा एग्री नहीं करता।
जी।
मैं उनसे एग्री करता हूँ कुछ चीज़ों में, कुछ चीज़ों में एग्री नहीं करता, कुछ चीज़ों में मैं एग्री टू डिसएग्री हूँ उनके साथ, आप यूँ कह लीजिए।
जी। जी।
और वो बातें जो हैं उनकी कुछ ऐसी होती हैं जिनसे शायद मैं एग्री भी कर रहा होता हूँ, मगर आ, मेरी ये इच्छा होती है कि वो बातें ज़रा सॉफ्ट ढंग में कह दें, ये तो मेरा ख्याल है।
जी। जी बिल्कुल।
लेकिन वो अपना काम करना जानते हैं, लेकिन वो नहीं समझते कि जो मैं सोचूं वैसा ही होना चाहिए और शायद मैं भी नहीं समझता कि जो मैं सोचूं वैसा होना चाहिए।
बिल्कुल। जी।
लेकिन चूँकि एज एन इंटरव्यूअर मैं जब भी उनका इंटरव्यू करता हूँ तो मैं उनको पूरी बातें करने का मौका देता हूँ इसलिए कि वो उनका हक है।
जी।
और एज एन इंटरव्यूअर ये मेरी पोजीशन नहीं है कि मैं उस उनको इंटरव्यू के दौरान उनसे डिसएग्री करूँ।
एब्सोल्युटली। तो क्योंकि आपने उनके साथ इंटरव्यूज़ किए हैं तो क्यों ना आइए आपके और उनके किसी इंटरव्यू का एक स्पेशल क्लिप देखें।
ज़रूर। और आपने ये भी कहा कि असल में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दुश्मन को राइट देने का नाम है।
उसका टेस्ट ये है, उसका जो बैरोमीटर है वो ये नहीं है कि मे, मेरे कितने राइट्स हैं, बल्कि मेरे दुश्मन को कितने राइट्स हैं मुझ पे।
ठीक है। इस तनाज़ुर में ये बताइए कि आप एंटी इस्लामिस्ट हैं, आप ये मजहबी एक्सट्रीमिज़म की सारी ज़िंदगी आपने मुखालफत की। आइसिस वाले जब ये कहेंगे जो कि आपके दुश्मन है कि हम इस तरह का चाहते हैं निज़ाम, अगर उसमें मार धाड़ ना हो, वो तो खैर मार धाड़ की बात करते हैं, फिर कोई मसला नहीं होता।
हम्म हाँ हाँ फिर वो तो कोई मसला ही नहीं है हमारा, फिर तो आईसिस वाले आके बैठे नहीं है बात करें तो हम थोड़ा सा, मैं भी उनको सिखा दूंगा इस्लाम क्या होता है, कुछ थोड़ा वो मुझे सिखाने की कोशिश करेंगे और नाकाम रहेंगे उसमें, क्योंकि अकल पे पर्दे उनके पड़े हुए, मेरे पे तो नहीं पड़ा ना।
ठीक है, सही। हिंदुस्तान जिससे ताल्लुक बुनियादी तौर पर आपका भी है, मेरा भी है और सब पाकिस्तानियों का है, जी, और जिन्ना साहब का और जन्म भूमि हम सब की बहरहाल वही है।
हम्म तो जिन्ना साहब का भी है
हिंदुस्तान ने तो बहरहाल ये हमेशा से तैयार किया कि वो अपनी एक सोवरन पॉलिसी रखेगा। वेस्ट से भी उसकी दोस्ती होगी, उस वक्त के रूसी कम्युनिस्ट साम्राज्य से भी दोस्ती थी, अब आज के रूस से भी दोस्ती है।
बिल्कुल।
तो ये पॉलिसी पाकिस्तान क्यों नहीं अपना सका?
Pakistan was run by the Anglo-American enterprise. Pakistan was never run by Pakistani.
ठीक, लेकिन नफरत तो बहुत है पाकिस्तानी लोगों की वेस्ट के साथ।
पाकिस्तानी ये डिसफंक्शनल है ना। हर वो शख्स जो पाकिस्तान आपको गाली देता है वो पढ़ा लिखा पाकिस्तानी जिसके बच्चे के वीज़े के लिए वो लाइनें लगाता है इस्लामाबाद में। हर आपको टोरंटो में जो पाकिस्तानी मिलता है गालियां देते हुए अमेरिका को, वो हर दो हफ्ते बाद अमेरिका गया हुआ होता है।
लेकिन वो तो बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं बदकिस्मती से जो कनाडा से भी खुश नहीं है।
वो किसी से खुश नहीं होंगे। कुर्रतुलैन हैदर ने अपनी किताब आग के दरिया में लिखा है ना, वो एक कैरेक्टर पीटर है या क्या मैं भूल रहा हूँ, उसने कहा हिंदुस्तान का मुसलमान जिस सरजमीन पे बैठता है उससे गिला जरूर करता है। वो किसी अरबिस्तान की तलाश में है जहां का अरब कहता है हमारे मुल्क में मत आना।
हाँ, ये एक जी
जो उन पे थूकते हैं पाकिस्तानी को उससे बड़ा दिल लगी होती है। जो उनको हाथ से दिल लगाते हैं उनसे इनको नफरत बहुत है। जो कैनेडियन इनको कहता है आओ गले लग जाओ, वो कहते हैं बड़ा ठीक बंदा नहीं है।
ठीक।
जो हिंदुस्तान कहता है ਤੁਸੀ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਹੋ, उसे कहते हैं दुश्मन है हिंदू दी औलाद।
ओ वाह ताहिर जी, आपके जो शो की क्लिप थी इसमें आपके बात करने का जो धीमे धीमे अंदाज था उसके बारे में मैं कहना चाहूँगी कि आपने एक नया ट्रेंड शुरू किया है कि धीमे धीमे बात करके आप बड़ी बड़ी बातें कह जाते हैं।
देखिए, ये मेरी एक कोशिश रही। मैंने जब से टीवी के लिए शोज़ करना शुरू किए तो मैंने सोचा कि इंडिया और पाकिस्तान के बहुत सारे टॉक शोज़ जो ख़ास तौर पर पॉलिटिक्स के बारे में हैं, वो बड़े शाउटिंग मैच होते हैं।
जी। जी। जी।
दो लोग इधर आ रहे हैं, एक विंडो खुल रही है, इसमें से किसी मिनिस्टर को ले रहे हैं, किसी अपोजिट पार्टी को ले रहे हैं, वो एक शख्स किसी दूसरे की बात कोई नहीं सुनने दे रहा, वो एक कर रहा है, दूसरा बोली जा रहा है, तीसरा बोली जा रहा है।
जी। जी।
तो मैं एज अ व्यूअर हमेशा ऐसे शोज़ को देखते हुए सोचा करता था कि इन शोज़ को देखने का फ़ायदा क्या है।
हम्म। जी।
आ, ये तो जैसे एक तमाशा है और इनको देखने के बाद कुछ भी मैं नहीं सीखता था।
जी।
तो मेरी ये कोशिश है आ, कि मैं ऐसे शोज़ करूं और जो मैं करता हूं जिसमें खुल के बात भी हो मगर वो इंटेलेक्चुअल लेवल पे डिस्कोर्स हो और आपस में कोई लड़ाई ना हो।
हम्म। जी। जी। जी।
मैं नहीं समझता कि मैं दो ऑपोजिट पॉइंट ऑफ व्यू के लोगों को बिठाऊं। कभी कभी मैं बैठा लेता हूँ शो में, मगर उसका फ़ायदा बहुत कम होता है।
जी। जी।
मैं एक ही पॉइंट ऑफ व्यू रखने वाले एक शख्स के साथ वन टू वन बातचीत को ज़्यादा इंजॉय करता हूँ ताकि उसका पूरा अंदर जो है वो मैं सामने लाऊं अपने व्यूअर्स के लिए।
जी। क्या बात है, आपने इतना दिल खोल के हमारे साथ बातें की, हमें यहाँ ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.
बहुत शुक्रिया आपका सौम्या।
दर्शकों, तारिक फ़तेह जी की आवाज़ इंडिया तक पहुंचाने वाले ताहिर गोरा जी आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद थे। इसके साथ साथ तारिक फ़तेह जी के आपने कुछ खास क्लिप्स देखे। हमारे स्पेशल शो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Number one multicultural channel. This is TAG TV.